jmm में टूट फूट और लूट की पड़ताल करते करते कमल में ही आग लगा बैठे निशिकांत। रणधीर सिंह तो पहली झांकी, आगे और कई पटाखे बाकी। जोहार, मैं पंकज, आप देख रहे हैं aainaplus चैनल में अगर नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब करिए और बने रहिए वीडियोस में। अपने सोशल मीडिया ट्वीट के सहारे jmm और महागठबंधन के अंदर की टूट फूट और लूट की खबरें परोसते रहे गोड्डा सांसद निशिकांत। खबरों की दुनिया के बेताज बादशाह ब्रेकिंग न्यूज की तलाश में माथे पर सिकन लिए भटक रहे खबर नबीशों को निशिकांत के हर ट्वीट के साथ एक राहत की सांस नजर आती है। मानो निशिकांत का ट्वीट नहीं, उनके हाथ एक अनमोल रत्न लग गया हो, जिसके सहारे वह जब चाहे दुनिया को मुट्ठी में बंद कर सकते हैं। उन्हें सूत्रों के हवाले से कहानियां परोसने के बजाय निशिकांत के दावे के रूप में एक मजबूत विकल्प मिल जाता है। लेकिन अब वही निशिकांत jmm में टूट फूट और लूट की पड़ताल करते करते कमल में ही आग लगा बैठे हैं और यह आग ऐसी भड़की है कि सारठ विधानसभा के भाजपा विधायक रणधीर सिंह ने पूरा मोर्चा ही खोल दिया है। और मोर्चा भी इस बात पर खुला है कि इस तरह की भ्रामक और तथ्यहीन दावे और ट्वीट से झारखंड भाजपा की साख पर बट्टा लग रहा है। रणधीर, रणधीर सिंह कहते हैं, खबर नवीसों को तो छोड़िए, अब तो आम लोग भी हमारी हंसी उड़ा रहे हैं। निशिकांत के हर ट्वीट के साथ खुद भाजपा फंसती नजर आ रही है और हालात यही रही तो हमारे गंभीर सवालों को भी लोग मजाक की दृष्टि से देखेंगे। जब रणधीर कुमार सिंह ने निशिकांत के उस दावे पर सवाल दागा कि जिसमें यह दावा किया गया था कि झामुमो के 18 विधायक champai Soren को नेता मानने को तैयार नहीं है, तो champai Soren के कारण झामुमो में बिखराव की स्थिति है। तो झल्लाए रणधीर सिंह ने कहा कि यह सवाल आप निशिकांत से ही क्यों नहीं पूछते, वह है क्या? ना तो वह विरोधी दल के नेता है और ना ही भाजपा प्रदेश अध्यक्ष। उन्हें तो दिल्ली की राजनीति में अपना वक्त लगाना चाहिए था। झारखंड की राजनीति तो हम विधायकों को करनी है, लेकिन वह तो अपनी टांग यहां भी लगा रहे हैं। और लगे हाथ रणधीर ने यह भी कह दिया कि निशिकांत के ट्वीट के कारण हम विधायकों को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, मुश्किल हालात में खड़ा होना पड़ रहा है।
अब सवाल यह है कि कहीं यह बगावत निशिकांत के ट्वीट से पैदा होती रही असहज परिस्थितियों से है या इसके पीछे कहानी कुछ और है। तो इसके लिए हमें सारठ विधानसभा के सामाजिक गणित को समझना होगा। दरअसल सारठ विधानसभा में मुस्लिम आबादी करीबन 25 फीसदी की है, जबकि आदिवासियों की आबादी करीबन 20 फीसदी के है। इसके साथ ही करीबन महतो और यादवों की एक अच्छी खासी आबादी है और यह सामाजिक समीकरण ही रणधीर सिंह को परेशान किए हुए हैं। जिस तलखी और तेवर के साथ निशिकांत उग्र हिंदुत्व का कार्ड खेलते हैं, उनके हर दावे के साथ रणधीर सिंह को अपना सामाजिक समीकरण बिखरता नजर आता है। यह ध्यान रहे कि रणधीर सिंह की सियासी शुरुआत 2014 में कंघी छाप आनी बाबूलाल की पार्टी जेवीएम के बैनर तले हुई थी, लेकिन बाद में तत्कालीन सीएम रघुवर दास ने ऑपरेशन लोटस चलाते हुए विपक्ष के कई विधायकों को कमल की सवारी करवा दिया। रणधीर सिंह भी उन्हीं में से एक थे। अपने पाला बदल के बाद यह रघुवर सरकार में कृषि मंत्री भी बने और दावा किया जाता है कि कृषि मंत्री रहते हुए रणधीर सिंह ने मुस्लिम समुदाय के बीच काफी बेहतर काम किया। किसी धार्मिक विभेद के बस सरकार की तमाम योजनाओं को उन तक पहुंचाते रहे और यही कारण है कि उनकी पाला बदल के बाद उनके मतदाताओं के बीच कोई नाराजगी नहीं देखी गई। लेकिन अब जो परिस्थितियां बन रही है उसके कारण उन्हें अपना आधार वोट अल्पसंख्यक उनके दूर जाता नजर आ रहा है। बाकी की कसर तो पूर्व सीएम Hemant Soren की गिरफ्तारी ने पूरी कर दी। Hemant Soren की गिरफ्तारी के बाद आदिवासी समूहों में जिस तेजी से ध्रुवीकरण होता दिख रहा है, उसके बाद तो रणधीर सिंह का अपना सियासी कैरियर ही दांव पर लगता दिख रहा है। और अपने मतदाताओं के बीच पसरती इस बेचैनी को ही रणधीर सिंह सामने ला रहे हैं। इस हालात में विधानसभा चुनाव के पहले पहल सारठ में कोई बड़ी सियासी बदलाव देखने को मिले तो अचरज की स्थिति नहीं होगी। सवाल तो यह भी खड़ा हो रहा है कि जिस प्रकार राज परिवार से भिड़ंत के बाद निशिकांत ने मधुपुर से उनकी विदाई की पटकथा लिख दी थी, निशिकांत ने राज परिवार को किनारा करते हुए गंगा नारायण सिंह को भाजपा का टिकट थमवा दिया। क्या सारठ में भी वही खेल होने वाला है? निशिकांत निश्चित रूप से रणधीर सिंह के सामने यह खतरा सामने है, लेकिन इसके साथ ही उनके पास झामुमो का दामन थामने का विकल्प खुला है, जो उनके मतदाताओं की भावना के अनुरूप भी होगा।
लेकिन यह सवाल सिर्फ रणधीर सिंह का नहीं है। क्या रणधीर सिंह जिस दर्द से परेशान है वह दूसरे भाजपा नेताओं के अंदर नहीं पसर रहा है? तो ऐसा नहीं है, कहीं ना कहीं निशिकांत की इस सक्रियता सक्रियता के खुद बाबूलाल भी हलकान है। लेकिन उनकी मुसीबत यह है कि अभी-अभी भाजपा के अंदर उनकी एंट्री हुई है। अभी तो भाजपा का एक बड़ा हिस्सा ही उन्हें अपनाने को तैयार नहीं दिखता है। इस हालात में Babulal Marandi अभी भाजपा को स्थापित करने के बजाय भाजपा के अंदर खुद को स्थापित करने का संघर्ष ज्यादा ही करते दिख रहे हैं। एक बार वह इस लड़ाई को समाप्त कर ले, भाजपा के अंदर अपने आप को पूर्ण रूप से स्थापित कर ले, तो निश्चित रूप से एक मोर्चा वहां भी खुल सकता है। और दूसरे पटाखे जो आज खामोश है, कल वह भी अपनी आवाज को बुलंद करते नजर आएंगे। दूसरी ओर नजर डाले तो ACB की माला पांच पूर्व मंत्रियों पर पड़ने जा रहा है। कल ही बताया हूं कि champai Soren ने रघुवर राज के समय का पांच पूर्व मंत्री भी ACB के रडार पर है, जिसमें रणधीर सिंह का नाम है। अब देखना है कि ACB की बम ब्लास्ट कब होती है। तो कमेंट कर जरूर बताएं कि टिट फॉर टेट वाली कहानी कैसी लग रही है। दीजिए पंकज को इजाजत, मिलूंगा अगली कड़ी में। जोहार।